नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं prime tv. चलिए शुरुआत करते हैं पचहत्तर जिलों की पचहत्तर बड़ी खबरों की। यूपी भाजपा का बड़ा फैसला, बीजेपी ने ए एम यू के वी सी तारिक मंसूर और नृपेंद्र मिश्र के बेटे समेत छह लोगों को बनाया एम एल सी। दागी उम्मीदवार को टिकट नहीं देगी सपा निकाय चुनाव, बरेली प्रभारी बोले जिसकी छवि खराब उससे कोई वास्ता नहीं। हंसराज विश्वकर्मा भाजपा से एम एल सी मनोनीत, भाजपा की सूची में शामिल बनारस के जिलाध्यक्ष के नाम पर राज्यपाल ने लगाई मुहर। भाजपा से गठबंधन कर चुनाव लड़ेगी निषाद पार्टी, मंत्री डॉक्टर संजय निषाद बोले जल्द सी एम और प्रदेश अध्यक्ष के सामने रखेंगे बात। निकाय चुनाव के बहाने यूपी में जनाधार बढ़ाने की कोशिश में जदयू, नौ अप्रैल को बैठक में होगा मंथन। केरल में ट्रेन में आग लगाने वाला यूपी से अरेस्ट, ए टी एस ने शाहरुख को बुलंदशहर से पकड़ा, केमिकल से लगाई थी आग। प्रमुख सचिव का डेटा हैक करने वाला छात्र फरार, अधिकारी से मांगे थे अस्सी लाख, परीक्षा देने के लिए था पैरोल पर। राकेश टिकैत का भाजपा पर वार, बोले बीजेपी का फंडा पार्टी ज्वाइन करो या जेल जाओ, पी एम को अपनी पढ़ाई सार्वजनिक करनी चाहिए। सीतापुर में टुकड़ों में मिली युवक की सिर कटी लाश, पहचान मिटाने के लिए काटे हाथों के पंजे, हरियाणा के बोरे में था शव। नोएडा में ओमिक्रॉन का X B B dot one sub variant सबसे ज्यादा एक्टिव, जीनोम सीक्वेंसिंग की रिपोर्ट से खुलासा। गोरखपुर में इलाज के नाम पर चोरी, पहले कराया मां का इलाज, फिर हॉस्पिटल में ही चोरी, फिर सिर गंजा कराकर क्लीन शेव हो गया। यूपी में अठारह दिन में सात सौ पाँच प्रतिशत बढ़े कोरोना के केस, एन सी आर के बाद अब अन्य जिलों में भी कोरोना ब्लास्ट, ललितपुर में एक ही दिन में बीस संक्रमित। गाजीपुर में घटिया निर्माण को लेकर ग्रामीणों में आक्रोश, सड़कों के निर्माण में गड़बड़ी का लगाया आरोप।
पीलीभीत में सांड ने किसान को पटक पटक कर मार डाला। पत्नी के साथ गांव के बाहर खेत पर घास काटने गया था ग्रामीण, परिवार में मचा कोहराम। मासूम बच्चे के हत्यारों का पुलिस को मिला रिमांड। दो दिन रिमांड पर रखकर मासूम केनन के शव को बरामद करने का प्रयास करेगी पुलिस। हरदोई में सड़क हादसे में एक की मौत, दूसरा घायल, लखनऊ रेफर। दावत खाकर लौट रहे थे दोनों। लखनऊ में दो जगहों पर दो लोगों ने दी जान। घरेलू कलह के चलते चिन्हट में युवक और रहीमाबाद में महिला ने लगाई फांसी। राहुल गांधी की सदस्यता मुद्दे पर कांग्रेस का प्रदर्शन। अयोध्या जिलाध्यक्ष बोले, हर कार्यकर्ता अपने नेता के साथ, सरकार विरोधी नारे लगाए। दवा व्यापारी ने सरकारी स्कूल की बदली तस्वीर। सुल्तानपुर में लाखों खर्च कर बनवाया स्मार्ट क्लासरूम, कैंपस को जगमगाया। शटर तोड़ गैंग के बदमाश ने पुलिस पर झोंका फायर। मुठभेड़ में आरोपी के पैर में लगी गोली। आरोपी घबराकर बाइक लेकर जंगल में भागा। बी बी ए यू में बवाल करने वाले छात्र चिन्हित, कमेटी की जांच रिपोर्ट आने के बाद दोषी छात्रों पर होगी कार्रवाई। उन्नाव में शिक्षक के घर का ताला तोड़कर चोरी, नकदी और जेवर लेकर हुए फरार। परिवार संग गए थे पैतृक गांव। उन्नाव में हाईवे पर ट्रक और डंपर की भिड़ंत, चालक के उपचार के दौरान मौत, खलासी का चल रहा इलाज। फतेहपुर में दीवार गिरने से बुजुर्ग की मौत, एक युवक गंभीर रूप से घायल। रात में खाना खाकर दोनों बात कर रहे थे। हमीरपुर में पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़, पच्चीस हजार के इनामी को पैर में लगी गोली, चोरी, लूट और डकैती के आरोप में था वांछित। पालना गृह में दुधमुही को छोड़कर भागे दंपत्ति, बच्ची के रोने की आवाज सुनकर उसे स्टाफ ने अपनी देखरेख में लिया।
सैफई में युवक ने गोली मारकर की खुदकुशी, एस सी एस टी का फर्जी मुकदमा लिखे जाने से परेशान था, न्यायालय में आज तारीख थी। ग्रेटर नोएडा में घर में मृत मिली बुजुर्ग महिला, चार महीने से बेटा बहू से नहीं हुई थी बातचीत, शव में लग गए थे कीड़े। सरकारी भांग की दुकानों पर खुलेआम बिक रहा गांजा, गांजे की बिक्री का वीडियो वायरल, एस पी ने जांच के बाद कार्रवाई का किया दावा। गाजीपुर के किशोर का अवैध असलहे के साथ फोटो वायरल, पुलिस की टीम ने तमंचे के साथ आरोपी को किया गिरफ्तार। अमेठी में संदिग्ध परिस्थितियों में सिपाही ने खाया जहरीला पदार्थ, जिला अस्पताल में सिपाही रंजीत यादव का चल रहा इलाज। बुलंदशहर में बेमौसम आंधी बारिश से गेहूं की पकी फसल बर्बाद, किसानों ने की सरकार से फसलों के नुकसान की भरपाई की मांग। बुलंदशहर में केरल ट्रेन अग्निकांड का मामला, ए टी एस ने ट्रेन में आग लगाने वाले संदिग्ध को किया गिरफ्तार। गाजियाबाद में स्पर्श हॉस्पिटल में हुआ बड़ा खुलासा, किडनी में पथरी का ऑपरेशन कराने गए युवक की मौत, मामले की जांच में जुटी पुलिस। हमीरपुर में राज कोतवाली पुलिस और बदमाश के बीच हुई मुठभेड़, पुलिस मुठभेड़ में लुटेरे सोहेब के पैर में लगी गोली। कानपुर में बासमंडी कपड़ा मार्केट में आग लगने का मामला, सौ घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद लगभग बुझी आग, गर्म दीवारों और सामान पर पानी डालने से उठता है धुआं। लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन को भव्य बनाने का काम तेज, विस्तार के लिए खाली कराए जाएंगे रेलवे कॉलोनी। राजधानी लखनऊ में कोरोना का ग्राफ बढ़ा, बीते दिन तेरह नए मरीज मिले, जनपद में एक्टिव केस की संख्या उनसठ। लखनऊ में मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद भी छुट्टा घूम रहे गौवंश, जानकीपुरम के सहारा स्टेट रोड पर घूम रहे छुट्टा गौवंश।
लखनऊ के जनेश्वर मिश्र पार्क की बदलेगी तस्वीर, पार्क का होगा कायाकल्प, लगेगी नई लाइटें। एल डी ए के वी सी डॉक्टर इंद्रमणि त्रिपाठी ने ठेकेदारों के साथ की बैठकें। लखनऊ में एल डी ए की बड़ी कार्रवाई, एल डी ए ने तीन अवैध निर्माण को किया सील, विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष के निर्देश पर हुई कार्रवाई। लखनऊ के एल डी ए में जलील हुए बुजुर्ग को नहीं मिला इंसाफ, एल डी ए अफसर पर नहीं हुई कोई कार्रवाई, लगभग बीस दिन बाद भी नहीं लिया गया कोई एक्शन। लखनऊ में पशुधन भर्ती घोटाले मामले में होगी कार्रवाई, सपा सरकार में हुआ था पशुधन घोटाला, पूर्व मंत्री राजकिशोर सिंह और तत्कालीन प्रमुख सचिव योगेश कुमार पर कसेगा शिकंजा। प्रयागराज में उमेश पाल शूटआउट से जुड़ी बड़ी खबर, कोर्ट ने पकड़े गए आरोपियों के पुलिस रिमांड की मंजूर, कस्टडी रिमांड पूरी होने के बाद पुलिस दोबारा आरोपियों को कोर्ट में पेश करेगी। बुलंदशहर में आकाशीय बिजली गिरने से झुलसा किसान, घटना के समय खेत में काम कर रहा था, सूचना मिलने पर परिजनों में मचा हड़कंप। लखनऊ के थाने में खड़े कबाड़ वाहन होंगे स्क्रैप, कबाड़ वाहन को परिवहन विभाग द्वारा कराया जाएगा स्क्रैप, स्क्रैप नीति के अंतर्गत परिवहन विभाग थानों में खड़े कबाड़ वाहनों को करेगा स्क्रैप। राजधानी लखनऊ में मतदाताओं का ग्राफ बढ़ा, लखनऊ नगर निगम में सबसे अधिक मतदाता, केवल लखनऊ में उनतालीस लाख चौबीस हजार से अधिक मतदाता। लखनऊ में डी एम सूर्यपाल गंगवार ने दी चेतावनी, स्कूलों के बाहर नहीं खड़े होंगे वाहन, स्कूल कैंपस के बाहर वाहन मिलने पर स्कूल पर होगी एफ आई आर। लखनऊ में परिवहन निगम अगले साल खरीदेगा नई बसें, साल दो हज़ार चौबीस में दो हज़ार चार सौ बानवे नई बसों को खरीदने का रखा लक्ष्य। प्रयागराज में अतीक की बहन आयशा नूरी पर भी कार्रवाई की तैयारी, पुलिस और एस टी एफ को आयशा नूरी के खिलाफ मिले अहम सबूत। रायबरेली में दारोगा ने की युवक की जमकर पिटाई, युवक गंभीर हालत में अस्पताल में कराया गया भर्ती। सिद्धार्थनगर में अवैध अस्पतालों पर हुई छापेमारी, मरीजों को दी जा रही थी एक्सपायर्ड दवाएं। रायबरेली में जिलाधिकारी का मानवीय चेहरा आया सामने, स्कूली छात्र छात्राएं डी एम से मिलकर हुए खुश।
रायबरेली में साल दो हज़ार पंद्रह सोलह में बने आवासों में हुआ घोटाला, ग्रामीणों ने पूर्व ग्राम प्रधान पर लगाया आरोप। कानपुर में नाबालिग बच्चे को कुत्ते ने काटा, हुआ विवाद, विवाद में हुए जख्मी कई लोग। गाजियाबाद में त्यागी समाज ने दी प्रशासन को चेतावनी, अपनी मांगों को उप जिलाधिकारी से कराया अवगत। डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक का दो दिवसीय फतेहपुर दौरा, डिप्टी सी एम ने मेडिकल कॉलेज का लिया जायजा, अधूरे कार्यों को जल्द पूरा करने के दिए दिशा निर्देश। बिजनौर में तेज रफ्तार का दिखा कहर, कार और ट्रैक्टर ट्रॉली में हुई जोरदार भिड़ंत, हादसे में दो की मौत, कई घायल। लखनऊ में पैंतालीस करोड़ की लागत से बने नाले का शिलान्यास, नगर विकास मंत्री ए के शर्मा ने नाले का किया शिलान्यास। औरैया में तेज रफ्तार का दिखा कहर, ट्रक ने स्कूटी को मारी जोरदार टक्कर, स्कूटी सवार किसान की मौके पर हुई दर्दनाक मौत। बस्ती में पुलिस टीम की बड़ी कार्रवाई, पांच अंतर्राष्ट्रीय गांजा तस्कर को पुलिस ने किया गिरफ्तार। गोरखपुर एम्स को मिले पैंतीस नए डॉक्टर, जल्द ही अपने विभागों में करेंगे ज्वाइन, सत्रह और डॉक्टरों को इंटरव्यू के लिए भेजा गया नोटिफिकेशन। ललितपुर में बुजुर्ग का बना दिया फर्जी आयुष्मान कार्ड, कैंसर का इलाज कराने पहुंचा तो हुई जानकारी। लखीमपुर में पूर्व ब्लॉक प्रमुख के पति ने नदी में लगाई छलांग, मछुआरों ने बचाया, फेसबुक पर विधायक के खिलाफ डाली थी पोस्ट। आगरा में मेयर की टिकट के लिए सबसे ज्यादा मारामारी, भाजपा में टिकट को लेकर रशाकशी, वही सपा, बसपा, कांग्रेस और आप में बनाए जा रहे पैनल। अलीगढ़ में बारिश से गेहूं की फसलें गिरी, किसान परेशान, देर रात हुई झमाझम बारिश, डी एम ने जारी किए हेल्पलाइन नंबर। मैनपुरी में रोडवेज बस और ऑटो रिक्शा की टक्कर, एक की मौत, दस लोग हुए घायल, दो की हालत गंभीर।
रामपुर के युवक की सऊदी में हुई मौत, छह साल पहले रोजगार के लिए गया था युवक, बाईस दिन से शव का इंतजार कर रहे परिजन। श्रावस्ती में अलग अलग विभागों में बीस शिकायतें लंबित, तीन दिनों में निस्तारण के डी एम ने दिए सख्त निर्देश। अमृतपाल का पीलीभीत कनेक्शन, गुरुद्वारे से सी सी टी वी फुटेज मिले गायब, डी वी आर को साथ ले गई पंजाब पुलिस। मौसम का मिजाज बदलते ही बढ़ने लगी गर्मी, लोगों को सताने लगी तीखी धूप, आने वाले दिनों में छत्तीस डिग्री तक पहुंचेगा तापमान। पोते को बचाने में गई दादी की जान, जागरण में शामिल होने दिल्ली से फर्रुखाबाद आया था परिवार, हवन कुंड में सिलेंडर फेंकने पर भड़की थी आग। फिरोजाबाद में चलती बाइक से गिरे युवक एक की मौत, दूसरा घायल, मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलवाने गए थे दोनों। बहराइच में अवैध नर्सिंग होम पर छापा, स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने किया सीज, नाम बदल बदल कर संचालित हो रहा था। मोदी नगर में गायब हुआ डेढ़ वर्षीय मासूम, दो घंटे में बरामद, पुलिस को खेत की मुंडेर पर सोता हुआ मिला, खेलते खेलते हो गया था लापता। पचहत्तर जिले की पचहत्तर बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। देश भर की तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।